Hello guys, welcome to the session. यार मेरे प्यारे बच्चों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं जर्नल। और मैं आपको बता दूं, जर्नल इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि आप अगर इनकेस मैं कहूं CA फाइनल तक भी पहुंच जाओगे ना, तो वहां पे भी इसके कॉन्सेप्ट ही काम आएंगे। मतलब ये एक बेस बनाएगा। ऑब्वियसली और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, बट ये एक इंपॉर्टेंट बेस होगा। ये समझ में नहीं आएगा तो वहां पे आपको दिक्कत होगी। तो जर्नल आपकी इस क्लास में, इस लेवल में तो इंपॉर्टेंट है ही है, इसके अलावा जब आप आगे जाओगे तो भी ये एक बेस फॉर्म करेगा। इसलिए हमारा ये चैप्टर बहुत ही बहुत ही अच्छा होना चाहिए। तो सबसे पहले अपन समझते हैं ये जो जर्नल है ये क्या नाम है, ऐसा नाम कहाँ से आया। तो गाइज आपको याद होगा, गाइज आपको याद होगा कि हमने जब बेसिक्स में अकाउंटेंसी की डेफिनेशन पढ़ी थी, अकाउंटिंग की डेफिनेशन पढ़ी थी, तो आपको याद होगा अकाउंटिंग में हमने कहा था रिकॉर्डिंग होती है। हमने कहा था रिकॉर्डिंग के साथ साथ मेरे प्यारे बच्चों क्लासिफिकेशन होता है, याद आ रहा है आपको? हमने कहा था क्लासिफिकेशन के बाद समरी होती है, उसके बाद इंटरप्रिटेशन एंड एनालिसिस होता है, कम्युनिकेशन होता है। याद आ रहा है? ऐसा पढ़ा था अपन ने इतना सारा। मेरे को जो अभी मतलब है वो सिर्फ ये फर्स्ट वाले पार्ट से मतलब है, इसलिए मैंने इसको ज्यादा हाईलाइट कर दिया। तो मैंने कहा गाइज, हमने कहा था कि ये हमें अगर अकाउंटिंग करनी है तो उसमें सबसे पहला स्टेप क्या है, रिकॉर्डिंग। मतलब हमारे बिजनेस में जितने भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों, हमें उनको रिकॉर्ड करने रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम रिकॉर्ड करके नहीं रखेंगे तो भविष्य में हमें कैसे चीजें याद रहेगी। कोई चीज हमें रिकलेक्ट करनी है तो हम कैसे करेंगे, क्योंकि बिजनेस में तो रोज ट्रांजैक्शन हो रहे हैं, आप कैसे उसको याद रखोगे। तो हमने कहा इसलिए रिकॉर्डिंग करना जरूरी है। तो हमने कहा ये जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होते हैं अकाउंट्स में वो कहाँ रिकॉर्ड होते हैं, तो हमने कहा वो जर्नल में रिकॉर्ड होते हैं। तो जर्नल वो प्लेस होती है जहां पे ये ट्रांजैक्शंस को हम क्या करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं यार, ठीक है। तो अब आपको जर्नल का मतलब तो समझ में आया होगा। अब मैं आपको बता दूं गाइस, जर्नल का जो मतलब आपको समझ में आया है वो तो ठीक है, बट जब भी आप जर्नल में रिकॉर्ड करते हो तो आप कैसे रिकॉर्ड करते हो। गाइस आपने देखा होगा अभी तक का जो मैं बेस बताऊं आपको, अगर मैं बेस बताऊं तो दो चैप्टर मैंने अभी आपको बैक टू बैक इससे पहले करवाए हैं।
नाम है एक चैप्टर का अकाउंटिंग इक्वेशन, दूसरे चैप्टर का जो नाम है जो अभी मैंने जस्ट करवाया था वो है क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट। याद है जिसमें मैंने आपको एक ट्रेडिशनल अप्रोच करवाई थी, एक मॉडर्न अप्रोच कराई थी। मेरे प्यारे बच्चों ये दो चैप्टर जो हैं वो इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे अगर आपको जर्नल पे कमांड लेना है। तो एक बार हम देखते हैं कि इन दो चैप्टर को सीख के हम क्या मैसेज डिराइव करके यहां तक पहुंचे हैं। तो मैंने कहा आपको याद होगा कि मैंने आपको बताया था अकाउंटिंग इक्वेशन में कि हमारे पास जो भी ट्रांजैक्शन है, हमारे पास जो भी ट्रांजैक्शन है हम उसके इफेक्ट को आइडेंटिफाई करते हैं, हम उसके टू इफेक्ट्स को आइडेंटिफाई करते हैं। और आपको याद होगा इस टू इफेक्ट को आइडेंटिफाई करके हम इस इक्वेशन पे अप्लाई कर रहे थे। हम कह रहे थे asset is equals to capital plus liability. क्या बोल रहे थे हम? हम कह रहे थे asset is equals to capital plus liability. तो जो भी ट्रांजैक्शन हो रहा था हम ये देख रहे थे एसेट बढ़ रहा है घट रहा है, कैपिटल में प्लस होगा माइनस होगा, लायबिलिटी में प्लस होगा माइनस होगा, यही तो चेक कर रहे थे। तो हमने कहा अकाउंटिंग इक्वेशन पढ़ते पढ़ते हमने ये एक्सपर्टीज ले ली कि जो भी ट्रांजैक्शन होगा उसका जो इंपैक्ट होगा वो हम कैसे इस इक्वेशन पे डालेंगे, ठीक है, कैसे हम इस इक्वेशन पे डालेंगे। अब मैंने कहा second part classification of account में हमने क्या पढ़ा, मैंने कहा हमने इसी रिसर्च को एक स्टेप आगे ले गए। हमने कहा क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट में हमने देखा कि जो भी ट्रांजैक्शन होता है, जो भी ट्रांजैक्शन होता है उसके दो इफेक्ट होते हैं, और हमने इसमें यह समझा, इन शॉर्ट एंड में क्रक्स ये था कि कौन सा इफेक्ट डेबिट होगा ये आइडेंटिफाई किया, और हमने आइडेंटिफाई किया कौन सा इफेक्ट क्रेडिट होगा। याद है दोनों अप्रोचेस से हमने एंड में यही आइडेंटिफाई किया था what to debit and what to credit. तो गाइज मेरे हिसाब से हमने जो पहला वाला क्राइटेरिया है वो तो क्रॉस कर लिया, हमने पहला वाला क्राइटेरिया जो है मेरे प्यारे बच्चों वो तो हमने क्या कर लिया, क्रॉस कर लिया। अब मैं आपको बताऊं मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे ये जो जर्नल मैं बना रहा हूं इसका एक फॉर्मेट होता है। गाइज आप देखना, by the end of this lecture you will understand everything. यार जब भी आप एक बात बताओ, कोई चीज आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, देखो हमने अकाउंटिंग इक्वेशन की समरी ले ली, हमने क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट्स की समरी ले ली। मैंने कहा आप एक सिस्टम याद रखो, जब भी आप कोई चीज लिखते हो, लेट्स से मैं आपको नोट्स कॉपी करा रहा हूं, तो अपना भी एक फॉर्मेट रहता है कि यार कॉपी में लिखना, कॉपी ऐसी होनी चाहिए, कॉपियों की भी आपको पता है टाइप आते हैं। फिर मैंने कहा ये चीज इस तरफ लिखनी है, ये चीज इस तरफ लिखनी है। तो कहने का मतलब है वैसे ही जब हम अकाउंट्स में रिकॉर्डिंग करते हैं, जर्नल में रिकॉर्डिंग करते हैं, तो उस जर्नल का भी एक फॉर्मेट होता है कि आपको कौन सी चीज कहाँ लिखनी है।
Guys to be very honest, ये जो फॉर्मेट होता है ये अपने को याद ही रखना है, इसमें आपको कोई ज़्यादा इनोवेशन नहीं करना है। फॉर्मेट बनाने का कारण क्या है, क्योंकि यार अगर आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो और आपने अपना घर का एक फॉर्मेट बना दिया तो भले ही आपने चीज़ें सारी लिखी बट कोई नॉर्मल आदमी समझ पाएगा नहीं। तो सब लोग एक दूसरे की रिकॉर्डिंग करी हुई समझ पाएँ, इसलिए हम जर्नल का एक फॉर्मेट फॉलो करते हैं। और वो फॉर्मेट क्या है, वो फॉर्मेट है सबसे पहले हम डेट लिखते हैं, मतलब जिस ट्रांजैक्शन को हम रिकॉर्ड कर रहे हैं सबसे पहले हम उसका डेट लिखते हैं। डेट लिखने के बाद गाइज हम क्या लिखते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं पर्टिकुलर्स। पर्टिकुलर्स में हम ये लिखते हैं उनमें वो जो दो ट्रांजैक्शन है वो कौन से हैं। सर आप दो ट्रांजैक्शन बोल रहे हो, इसका मतलब क्या है? मैंने आपको अभी अभी बताया यार, जनरली दो इफेक्ट होते हैं हर ट्रांजैक्शन के, एक डेबिट और क्रेडिट। तो पर्टिकुलर्स में हम नाम लिखते हैं उनके, और जो डेबिट हो रहा है वो अमाउंट डेबिट कॉलम में डालते हैं, और जो क्रेडिट हो रहा है उसका अमाउंट हम क्रेडिट कॉलम में डालते हैं। अभी देखो फॉर्मेट ज्यादा समझ में नहीं आएगा, अभी अपन यूज करेंगे तब आपको समझ में आएगा। पहले आप एक काम करो, इसको एक बार कॉपी मारो, इसको एक बार कॉपी मारो, फिर अपन आगे करेंगे। यस गाइज, यहां तक अपन ने कॉपी कर लिया अच्छे से। गाइज अब मैंने आपके लिए एक वर्कशीट बनाई है। गाइज इस वर्कशीट का अगर आप घर पे प्रिंट निकाल पाएँ तो वन ऑफ द बेस्ट है, क्योंकि मैं जब वर्कशीट बोल रहा हूँ तो मैंने इस वर्कशीट में ही जगह दी है कि आप इसको फिल कर सकते हैं। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ जर्नल वर्कशीट, और ये वर्कशीट है नंबर वन। मैंने मल्टीपल बहुत सारी वर्कशीट्स बनाई है, तो एक एक करके अपन सॉल्व करेंगे, एक एक करके अपन सॉल्व करेंगे वर्कशीट। और आप मुझसे वर्कशीट मंगा सकते हो, आप मुझे व्हाट्सएप कर देना, मैं आपको भेज दूंगा, ठीक है। आप मुझे व्हाट्सएप कर देना, मैं आपको भेज दूंगा ये वर्कशीट। ये देखो, ये वर्कशीट है, जर्नल वर्कशीट।
अब इसमें क्या है, जो मैं कह रहा था जगह मैंने छोड़ रखी है, तो ये जगह है उसके सामने, जैसे आप देखो एक ट्रांजैक्शन लिखा हुआ है और उसके सामने जगह, आप यहाँ पे एंट्री मार सकते हो। बट अपन तो अपने नोट्स में ही एंट्री बनाएंगे, मैं तो अपने उसमें ही लिखूंगा नोटबुक में जहां मैं सारा पढ़ा रहा हूँ। आप अगर इसका प्रिंट निकाल पाएँ तो बेस्ट है कि आप प्रिंट निकालने के बाद मेरे प्यारे बच्चों इसी में ही एंट्री लिख दो, ये आपकी वर्कशीट टाइप ऑफ हो जाएगी। और आप जब रिविजन करो जर्नल तो इन्हीं एंट्रीज को आप रिवाइज कर लेना। मैं इन सारी वर्कशीट में जितनी मैं वर्कशीट दूंगा ना उसमें मैं जर्नल की लगभग 99% सारी की सारी एंट्रीज कवर कर दूंगा यार, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मैंने कहा सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। Started with business cash rupees twenty thousand and stock sixty thousand. Guys ध्यान से देखो, मैंने कहा यहाँ पे अब मैं लिखता हूँ नंबर वन, यहाँ पे भी नंबर वन ही लिखा हुआ है आई थिंक, ओके तो मैं ऐसे ही लिखता हूँ इसी नंबर में, नंबर वन। ट्रांजैक्शन नंबर वन को मुझे रिकॉर्ड करना है। अब गाइस देखो फॉर्मेट आपके पास है ही, ऊपर फॉर्मेट है ही अपने पास, तो मैं इस फॉर्मेट को कॉपी मार लेता हूँ ताकि आपको पता पड़े इस फॉर्मेट को फिल कैसे करना होता है। ठीक है, फॉर्मेट को फिल कैसे करना होता है वो आपको पता पड़ जाएगा इसको देख के। ट्रांजैक्शन नंबर वन, तो ट्रांजैक्शन नंबर वन को क्या करोगे, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। क्या लिखा है मेरे प्यारे बच्चों, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। एक बात बताओ, दो इफेक्ट सोचने की कोशिश करो। स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, मैंने कहा सीधा सा फंडा है, हमारे पास कैश आया होगा। यहां पे लॉजिक लिखते हैं, एंट्री तो ऊपर मारेंगे, लॉजिक लिखते हैं यहाँ पे। मैंने कहा इस एंट्री की वजह से अकाउंटिंग इक्वेशन आप विजुअलाइज करने की कोशिश करो, कैश में पैसा आया होगा। दूसरा इफेक्ट, आपके पास जो कैपिटल नाम से एक आपकी इंटरनल लाइबिलिटी है वो भी बढ़ गई होगी। अब मैंने कहा अब आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कौन सा इफेक्ट डेबिट है, तो मैंने कहा उसके लिए हम मॉडर्न अप्रोच फॉलो करते हैं। ट्रेडिशनल भी कर सकते हो बट आई ऑलवेज प्रेफर के मॉडर्न अप्रोच फॉलो करनी चाहिए, उसमें चांसेस ऑफ मिस्टेक कम रहते हैं, अंडरस्टैंडिंग लेवल थोड़ा ज्यादा रहता है। तो मैंने कहा आप मुझे बताओ सबसे पहले ये जो कैश है ये आपके लिए क्या है? कैश मेरे लिए एसेट है और कैश आ रहा है मतलब एसेट बढ़ रहा है। लाइबिलिटी मेरे लिए, कैपिटल मेरे लिए क्या है मेरे प्यारे बच्चों? कैपिटल मेरे लिए लाइबिलिटी है, और अगर ओनर कैश लेके आ रहा है तो मेरी लाइबिलिटी बढ़ रही है उसकी तरफ। क्लियर है कि नहीं है फंडा? अरे क्लियर है कि नहीं है गाइस? क्लियर तो होना ही है। क्लियर है, दिमाग में जा रहा है? सुनो अब, मैंने कहा याद करो वो रूल बुक, मैंने कहा था अगर एसेट बढ़ता है तो मॉडर्न अप्रोच, पेज पलट के देख लो कॉपी में, मॉडर्न अप्रोच क्या कहती है, अगर आपके एसेट की वैल्यू इंक्रीज हो रही है तो आप उसको डेबिट करो, और अगर आपके जो लाइबिलिटी है उसकी वैल्यू बढ़ रही है तो आप उसको क्रेडिट करो। याद करो ये पूरी की पूरी चार्ट टेबल हम बना के आए हैं क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट में।
अब मैंने कहा देखो यहाँ पे ट्रांजैक्शन में डेट तो दी हुई नहीं है, मैं क्वेश्चन क्वेश्चन मार्क डाल रहा हूँ। अगर आपको डेट दे रखी हो तो हमेशा याद रखना यहाँ डेट आएगी। पर्टिकुलर्स में, पर्टिकुलर्स में हमेशा याद रखना पहले वो वाला अकाउंट आप लिखते हो, पहले आप वो वाला अकाउंट लिखते हो जो डेबिट हो रहा है। तो यहाँ पे डेबिट वाला आइटम कौन सा है, कैश। तो मैंने यहाँ लिख दिया कैश अकाउंट डेबिट। ये फॉर्मेट है, ध्यान से रखना भाई। लॉजिक से आपने ये आइडेंटिफाई कर लिया कि डेबिट क्या होना है, क्रेडिट क्या होना है। अब मैं आपको बस फॉर्मेट में पेस्टिंग बता रहा हूं कि डेबिट क्या होगा और कहां लिखा जाएगा, क्रेडिट का क्या होगा, कहां लिखा जाएगा, क्या उसका वे रहेगा। तो मैंने कहा जो इंपैक्ट हमारा डेबिट हो रहा है वो हमने यहां पहले लिख दिया और उसका अमाउंट लिख देते हैं डेबिट कॉलम में। अमाउंट कितना है देखो, कैश बीस हजार। अब ध्यान से देखना बेटा, कैश बीस हजार। अब मैंने कहा कैश बीस हजार, मतलब दो एंट्रीज आएंगी, दो एंट्रीज लिखेंगे यहाँ पे अपन, फिर उनको मर्ज करने की भी कोशिश करेंगे। तो मैंने कहा यहाँ पे क्या है, कैश। कैश कितना, ट्वेंटी थाउजेंड। तो मैंने कहा यहाँ पे लिखा हमने कैश ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। तो आप देखा आपने आइडेंटिफाई किया पहले डेबिट क्या होगा, तो आपको पता पड़ा अपने लॉजिक से कि कैश क्या होगा, डेबिट होगा। अब हमने कहा जो डेबिट होगा उसको पहले लिखो और अमाउंट कौन से कॉलम में आएगा, डेबिट कॉलम में, क्योंकि कैश क्या हो रहा है, डेबिट। उसके सामने क्रेडिट क्या हो रहा है, तो हमने कहा कैपिटल क्रेडिट हो रहा है जी। क्या क्रेडिट हो रहा है, कैपिटल। तो हमने कहा अब कोई दो दूसरी चीज और, जब भी आप क्रेडिट वाला आइटम लिखोगे आप उसको टू लिख के स्टार्ट करोगे। पहले क्या लिख के स्टार्ट करोगे, टू। तो हमने कहा टू कैपिटल, अमाउंट कितना क्रेडिट में, ट्वेंटी थाउजेंड। अमाउंट कितना क्रेडिट में, twenty thousand. Do we by any chance have any problem? मैंने कहा गाइज इसको सवाल, अब कौन से सवाल आपको नहीं पूछने, दिमाग में सेट करने और कौन से का हमेशा लॉजिक रहेगा। देखो यार लॉजिक हमेशा मिलेगा आपको कि डेबिट क्यों हो रहा है कोई आइटम, क्रेडिट क्यों हो रहा है कोई आइटम। उसके बाद जब हम इस फॉर्मेट में उसको पेस्ट करेंगे कि पहले डेबिट आएगा, क्रेडिट से पहले टू आएगा, ये एक फॉर्मेट बनाया हुआ है गाइस। क्या बनाया हुआ है, फॉर्मेट। तो हमें फॉर्मेट फॉलो करना है ताकि हमारा वाला बनाया हुआ कोई दूसरा समझे, दूसरे का बनाया हुआ हम समझे। और गाइस जो आइटम डेबिट हो रहा है वो डेबिट कॉलम में जाएगा, जो क्रेडिट हो रहा है वो क्रेडिट कॉलम में जाएगा। बट हमेशा याद रखना डेबिट और क्रेडिट दोनों बराबर होंगे। डेबिट और क्रेडिट क्या होंगे, दोनों बराबर होंगे। अब मैंने कहा इसी पहले ट्रांजैक्शन में दूसरा और आइटम है, स्टॉक भी लेके आया। आपको याद होगा यार अकाउंटिंग इक्वेशन में एक्सपर्टीज लेके यहां तक पहुंचे, यही मैं कह रहा था। अगर आप अकाउंटिंग इक्वेशन और क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंटिंग को आपने मेरे साथ साथ पढ़ा होगा, रिवाइज किया होगा, तो गाइस जर्नल में तो देखो उसका रिपीटेशन होगा ही होगा। मैं यहाँ तो वापस बताऊंगा ही बताऊंगा वो सारे के सारे लॉजिक, बट अगर पहला पढ़ा हुआ होगा तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ही जबरदस्त होगा। अगर पहले का कुछ कमजोर भी है, do not worry at all यार, मैं यहाँ पे वापस सब कुछ पढ़ाऊंगा, आ रहा है समझे, वापस सारे लॉजिक डिस्कस होंगे। अब मैंने कहा आपको याद होगा अगर ओनर कह रहा है मैं कैश लेके आया ट्वेंटी थाउजेंड और ओनर कह रहा है मैं स्टॉक लेके आया सिक्सटी थाउजेंड। अरे भैया अगर ओनर कैश लेके आया, ओनर स्टॉक लेके आया, दोनों की दोनों चीजें लेके तो बिजनेस में ही आया है, तो भैया बिजनेस को इन टोटल उसने एट्टी थाउजेंड का बेनिफिट दिया, ट्वेंटी थाउजेंड का तो हमने रिकॉर्ड कर लिया। अब अगले उसकी बात करें, लॉजिक क्या है, डेबिट और क्रेडिट का लॉजिक बनाते हैं। मैंने कहा देखो स्टॉक आया और इधर क्या था बेटा, कैपिटल। मैंने कहा स्टॉक फर्म के लिए क्या है, स्टॉक में प्लस होगा क्योंकि आया, और फर्म के लिए वो क्या है, एसेट, और एसेट क्या है बेटा, बढ़ रहा है, और कैपिटल भी बढ़ रही है क्योंकि सिक्सटी थाउजेंड उसको हमें कभी ना कभी तो लौटाने हैं। याद करो एक प्रिंसिपल भी कनेक्ट कर लो, बिजनेस एंटिटी प्रिंसिपल अगर समझ पाओ तो। मैंने कहा इसके बाद एसेट जब भी बढ़ता है वो डेबिट होता है, कैपिटल जब भी बढ़ती है वो क्या होती है बेटा, क्रेडिट होती है। क्या होती है मेरे प्यारे बच्चों, क्रेडिट होती है। तो मैंने कहा इसी के साथ मैंने इसको यहाँ पे अब अगली एंट्री मारूंगा। देखो डेट मुझे फिर नहीं पता तो मैं डेट लिखूंगा नहीं, आ रहा समझ में। मैं यहाँ पे अभी एक ऐसे दो ब्रैकेट बना के छोड़ रहा हूँ जो अभी थोड़ी देर में समझाऊंगा मैं। तो मैंने कहा गाइज अब अगली एंट्री, मैंने कहा अगली एंट्री क्या कहती है भाई, स्टॉक डेबिट होगा, तो जो डेबिट होगा वो पहले आएगा। अब स्टॉक डेबिट क्यों हो रहा है ये आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि रूल्स ऑफ डेबिट क्रेडिट क्या कहते हैं कि जब भी कोई आइटम एसेट से रिलेटेड है और एसेट को इंक्रीज कर रहा है तो वो जो आइटम जो इंक्रीज हो रहा है उसको डेबिट करना पड़ेगा। इसलिए हमने स्टॉक जो एसेट हमारा बढ़ रहा है उसको डेबिट कर रहे हैं, कितने से, sixty thousand. To to capital, to capital, यहाँ पे क्या लिखेंगे मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखेंगे सिक्सटी थाउजेंड, यहाँ पे क्या लिखेंगे sixty thousand. Do we by any chance have any problem, क्या हमें कोई दिक्कत है इसमें, सवाल ही नहीं उठता यार। गाइज डेबिट और क्रेडिट का लॉजिक बोलते हुए चलना, आराम से एक एक बेस करेंगे, बट यहां से ऐसा कोई स्पीड नहीं होनी चाहिए कि ऐसे पकड़ लो पता पड़ा लॉजिक ही निकल गया, नहीं। जस्ट बी विद मी यार, जहां जहां आपको लगे मुझे लॉजिक लिखना है आप प्लीज साथ साथ लिख लेना और बिल्कुल भी चिंता मत करना। मतलब मैं तुम्हें ऐसा पढ़ा दूंगा ये कि दिमाग से बाहर निकल ही नहीं पाएगा, बट लॉजिकली अपन वो वाला मोड फॉलो नहीं करेंगे कि पांच क्वेश्चन किए, पांच क्वेश्चन में क्या होता है वो रट्टा मार लिया कर करके और छठे क्वेश्चन में तुम ट्राई करने लग गए। नहीं, आपको जब मैं ये वर्कशीट करा रहा हूँ इसका ऑब्जेक्टिव एक ही है कि आप क्वेश्चन करो उससे पहले एक एक एंट्री का लॉजिक के साथ आप पास कर चुके हो जितना मैक्सिमम टाइप है, ताकि इससे क्या हो जब आप क्वेश्चंस करने बैठो तो आपका कॉन्फिडेंस रहे, आपके दिमाग में लॉजिक रहे, ताकि एग्जाम में कोई सा भी पॉइंट रहे अगर लॉजिक आपके क्लियर है तो आप एंट्री बना के अपने मन से भी लिख सकते हो, क्योंकि लॉजिकल बेस आपका क्लियर है। वहीं अगर लॉजिकल बेस क्लियर नहीं है तो क्वेश्चन में छोटा सा चेंज होते ही आप वहां पे घबरा जाओगे, ठीक है। तो ये दो हो गए। अब मैंने ब्रैकेट क्यों छोड़ा, मैंने कहा देखो यार कई बार ऐसा होता है, ध्यान से सुनना, कई बार ऐसा होता है ये कैश टू कैपिटल हमने, अब ध्यान से देखना मेरा ऑब्जेक्टिव क्या था, अकाउंटिंग में रिकॉर्ड करना। ये रिकॉर्ड क्यों कर रहा हूं, ताकि भविष्य में मेरे को कुछ वापस देखना हो तो मैं देख पाऊं। अब मैंने ये जर्नल एंट्री तो मार दी, अब इसको इंटरप्रेट कैसे करेंगे? इंटरप्रेट ऐसे करेंगे कि कैश डेबिट हुआ मतलब कैश आया, कैपिटल क्रेडिट हुआ मतलब मेरी लाइबिलिटी कैपिटल की तरफ क्या हो गई बेटा, बढ़ गई। स्टोरी क्लियर है, दिमाग में सेट है? अब सुनना मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं यहां पे नरेशन क्या लिखोगे आप, बीइंग कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड। ये नरेशन आपको क्या हेल्प कर रही है मेरे प्यारे बच्चों, देखो आपको ये तो पता पड़ गया डेबिट और क्रेडिट क्या हुआ, कैश डेबिट हुआ मतलब आया, कैपिटल क्रेडिट हुई मतलब ओनर ने कुछ दिया, ओनर की तरफ लाइबिलिटी बढ़ी। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं, अब मैं ये कहना चाह रहा हूं आपको कि ये जो नीचे ब्रैकेट में आप लिख रहे हो ना, इसको हम टेक्निकल लैंग्वेज में हम इसको नरेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? नरेशन। नरेशन का मतलब जो हमें स्टोरी नरेट कर दे भैया, कि ये जो ऊपर आप एंट्री देख रहे हो ना कैश टू कैपिटल, ये क्या है, तो नीचे देखा क्या है, कैपिटल इंट्रोड्यूस। तो अगर एंट्री से समझ में नहीं आया तो नरेशन आपको हेल्प करेगी कि ये किस चीज की है। यहाँ पे बीइंग, हमेशा याद रखना इसको बीइंग करके स्टार्ट करना और उसके बाद ऐसा कुछ भी जिससे आपको एंट्री याद रह जाए वो आपको करना है। Being stock introduced by owner या कंट्रीब्यूटेड बाय ओनर। स्टोरी समझ में आ गई? तो एंट्री में डेबिट क्रेडिट कैसे लॉजिक डिराइव करने हैं वो टू इफेक्ट्स है वो बताया, क्लासिफिकेशन ऑफ अकाउंट के रूल्स कैसे अप्लाई करने हैं डेबिट क्रेडिट फाइंड करने में, उसके बाद जर्नल का जो फॉर्मेट है उसमें कैसे चीजें पेस्ट करनी है वो मैंने आपको बताया। आ रहा समझ में? नरेशन क्या होती है वो मैंने बताई। तो पहले एक काम करो, इसको पहले वाले ट्रांजैक्शन को कॉपी करो फिर आगे बढ़ेंगे। पहले इसको कॉपी करो।
यस गाइस, डन है क्या? यहाँ पे स्टोरी समझ में आ गई आपको? अब मैंने कहा ये जो ऊपर की दो एंट्रीज हैं, अब ध्यान से सुनना। मैंने कहा ये जो ऊपर वाली एंट्रीज है ना, ये ऊपर वाली जो एंट्रीज है, इनको हम कह सकते हैं कि ये कौन से टाइप की एंट्रीज है? ये हमारी एंट्रीज है सिंपल। क्या है बेटा? सिंपल। तो आपके लिए अब दो नए टर्म आ गए। दो कौन से नए टर्म आ गए बेटा? एक आया सिंपल एंट्री, मतलब आप ये जब जर्नल बना रहे हो और ये जो एंट्रीज पास कर रहे हो ना रिकॉर्ड करने के लिए, इसको हम दो और टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। नाम है एक तो सिंपल एंट्री और एक कंपाउंड एंट्री। आ रहा सुनिए, जैसे आप देखो आपने आपने अभी जो ये पैसा लेके आया ना, जो ये पैसा लेके आया और स्टॉक लेके आया ओनर, आपने इसकी अलग अलग एंट्री मारी। कैसी एंट्री मारी आपने? इसकी अलग अलग एंट्री मारी। आपने इसकी एक अलग अलग एंट्री मारी। वहीं अगर आप चाहो तो इनकी रादर देन अलग अलग आप एक साथ एंट्रीज भी मार सकते हो। जब आप अलग अलग की जगह एक साथ एंट्री मारते हो तो उसको आप कहते हो कंपाउंड एंट्री। आप ध्यान रखना, ये कंपाउंड तभी मारी जा सकती है जब ट्रांजैक्शन एक ही डेट के हो। क्या बोला मैंने? ट्रांजैक्शन एक ही डेट के हो। जैसे बताता हूं मैं, ये आ गया आपका पहला एंट्री, ये दूसरा एंट्री। मैं सिर्फ आपके लिए लिख रहा हूं ताकि वापस, ताकि आप कनेक्ट कर पाओ कंपाउंड इफेक्ट्स को समझने के लिए, ठीक है। मैंने कहा यहाँ पे ट्वेंटी, यहाँ पे सिक्सटी, यहाँ पे, ठीक है। अब मैंने कहा ये सिंपल एंट्री जो अपन ऊपर मार के आए हैं, अगर मुझे इसको कन्वर्ट करनी है, क्या बोला मेरे प्यारे बच्चों? मैंने कहा अगर मुझे इसको कन्वर्ट करनी हो, मतलब सिंपल एंट्री तो ये हो गई, अगर एक ही डेट को अगर हमारे ट्रांजैक्शन हो रहे हैं कोई पर्टिकुलर पर्सन से, तो हम उनकी अलग अलग एंट्री मारने के बजाय, देखो सिंपल एंट्री तो सिंपल है, आप ये मार सकते हो और इजी टू अंडरस्टैंड भी है, बट टाइम वेस्ट ना हो, और एंट्रीज एक ही आदमी के साथ जब ट्रांजैक्शन हो रहे हो तो बार बार हमें नहीं पास करनी पड़े, तो हम कंपाउंड एंट्री भी मार सकते हैं कि इस पूरे ट्रांजैक्शन में कैश आया तो कैश एसेट है और बढ़ रहा है तो उसको डेबिट मारो। नीचे वाली एंट्री में देखो डेबिट क्या हो रहा है, स्टॉक, तो आप इसी एंट्री में स्टॉक को भी डेबिट कर दो सिक्सटी थाउजेंड। जहां कैपिटल आप दोनों अलग अलग क्रेडिट कर रहे थे ट्वेंटी और सिक्सटी से, जब कंपाउंड एंट्री आप बना रहे हो तो आप दोनों को क्या करो मेरे प्यारे बच्चों, एक साथ कर दो क्रेडिट। क्या कर दो मेरे प्यारे बच्चों, एक साथ। तो यहाँ पे कितना आ गया, eighty thousand. Do we by any chance have any problem? क्या हमें कोई दिक्कत है इसमें, समझ में आ रहा है अपने को? तो क्या आपको सिंपल एंट्री और कंपाउंड एंट्री आपको समझ में आ गई? तो मैंने कहा ये सिंपल एंट्री होती है, ये कंपाउंड एंट्री होती है। हमारे दिमाग में इसका क्रिस्टल क्लियर एक एक्सप्लेनेशन रहना चाहिए, ठीक है। तो अब आप इसी ट्रांजैक्शन के नीचे, क्योंकि क्या देखो पहले ट्रांजैक्शन में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा, क्योंकि पहले ट्रांजैक्शन में हम क्या कर रहे हैं कि पूरी क्लैरिटी ले रहे हैं, एक एक चीज की टर्म को समझ रहे हैं। ऐसा नहीं है कि बस टर्म को हमने लिख लिया, हमें समझना भी पड़ेगा बेटा टर्म को, इसलिए पहली वाली एंट्री में आपको समय लगेगा, पहले वाला जो ट्रांजैक्शन है उसमें अपने को समय लगेगा, ठीक है। तो एक बार कॉपी करने के लिए दे देता हूं मैं तुम्हें, फिर अपन आगे बढ़ेंगे। चलो बेटा कॉपी मारो इसको। सो गाइस आपने इसको कॉपी कर लिया होगा यार अच्छे से। देखो पहले ट्रांजैक्शन में एंट्री मारना तो सीखा सीखा हमने, कंपाउंड सिंपल भी सीख लिया और नरेशन कैसे मारनी है वो भी देख लिया। अब ट्रांजैक्शन टू पे चलते हैं अपनी वर्कशीट के। ट्रांजैक्शन टू क्या कहता है, purchase goods worth rupees ten thousand from Ram in cash. अब देखो यहां पे लिखा है purchased goods from Ram in cash. अब आप ध्यान से देखना, सबसे पहले आप मुझे एक बात बताओ, आपने गुड्स खरीदे, ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। दूसरा आप मुझे बताओ आपने कैसे खरीदे, तो मैंने कहा यार आपने खरीदे कैश में। तो मैंने कहा यार देखो सिंपल सा इसका ऑब्जेक्टिव है, आपको राम से कोई मतलब नहीं है। सर ऐसा क्यों, राम से तो हमने खरीदे हैं। अरे माना राम से खरीदे हैं, आप बहुत ही संस्कारी आदमी हो, याद रखना चाहते हो कि भैया उसने आपको माल बेचा है और बहुत अच्छे रिलेशन निभाए हैं। अरे अकाउंटिंग में राम की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है आज की डेट में। हमने राम से माल खरीद लिया, राम को कैश में दे दिया, तो हमें तो बस ये याद रखना है मेरे यहाँ से कैश गया और मेरे पास गुड्स आए। राम को मैंने कोई उधार में तो उससे गुड्स खरीदे नहीं है कि मुझे याद रखना है कि मुझे राम को पैसा देना है। अरे भाई कैश दे दिया, आप नाम याद रखने की जरूरत क्या है अकाउंट्स में, किसमें, अकाउंट्स में। तो मैंने कहा यहाँ पे जो दो इफेक्ट है मेरे प्यारे बच्चों, वो दो इफेक्ट कौन से हैं? मैंने कहा देखो आपके पास गुड्स प्लस हो रहे हैं और आपके पास क्या है बेटा, कैश क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है। क्या बोला बेटा मैंने, आपके पास गुड्स प्लस हो रहे हैं और आपके पास कैश क्या हो रहा है, माइनस। अब मैंने कहा जब आप माल खरीदते हो, गुड्स खरीदते हो, आपका इंटेंशन क्या है, इन माल को बेचें। तो मैं इनको मानता हूं कि ये मेरा एक्सपेंस है, मतलब मैं माल खरीदने में जो खर्चा कर रहा हूं वो मेरे लिए एक्सपेंसेस हैं, और एक्सपेंसेस आपको पता है हमेशा क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, डेबिट होते हैं। एक्सपेंसेस हमेशा क्या होते हैं, डेबिट। आ रहा है समझ में, दिमाग में बिल्कुल जा रहा है बेटा। कई बच्चे ऐसे भी कंफ्यूज हो सकते हैं, सर आप जब अकाउंटिंग इक्वेशन बनाते थे तो आप गुड्स को एसेट मानते थे और यहाँ पे आप कह रहे हो गुड्स क्या है, एक्सपेंस है। मैंने कहा वो अगले लेक्चर में क्लियर करूंगा, दोनों पॉइंट को डिस्कस करूंगा मैं। मैंने कहा यहाँ पे बस ये समझो कि ये जो माल आपने खरीदा है, परचेज करने में जो पैसा खर्च किया है वो आपके लिए एक्सपेंस है, और जो पैसा आप दे रहे हो उसकी वजह से आपका एक एसेट है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो जब एसेट कम होता है तो आप क्या करते हो मेरे प्यारे बच्चों, क्रेडिट करते हो। क्या करते हो बेटा, क्रेडिट करते हो। तो मैंने कहा फॉर्मेट बना लो फटाफट जर्नल का। क्या कहता है हमारा जर्नल का फॉर्मेट, क्या कहता है हमारा जर्नल का फॉर्मेट? जर्नल का फॉर्मेट डेबिट क्रेडिट रिकॉर्ड करने के लिए बोलता है अपने को। चलो बेटा फॉर्मेट ले लिया मैंने यहाँ से। तो मैंने कहा यहाँ पे आए अपन, कॉपी किया, यहाँ पे आके पेस्ट कर दिया, और यहाँ पे लिखा हमने, क्या लिखा मेरे प्यारे बच्चों, purchase goods on credit. Date मुझे पता नहीं है मेरे प्यारे बच्चों, तो डेबिट क्या होना है, मैंने कहा गुड्स, बट याद रखना कौन सा अकाउंट डेबिट होगा, परचेजेस। कौन सा अकाउंट डेबिट होगा, परचेजेस। आपको ये तो पता ही है मेरे प्यारे बच्चों कि गुड्स का मतलब क्या होता है।
आपको ये तो पता ही है मेरे प्यारे बच्चों, गुड्स का मतलब क्या होता है। ऐसा माल जो आपने खरीदा है बेचने के लिए उसको हम गुड्स कहते हैं। तो आपने कितने का गुड्स खरीदा बेटा, देख के बताना यहाँ पे टेन थाउजेंड। तो मैंने कहा यहाँ पे मैंने लिखा टेन थाउजेंड और यहाँ पे मैंने लिखा टेन थाउजेंड। अब समझना ध्यान, मैंने कहा जब भी आप ध्यान से सुनना, जब भी आप माल बेचने के लिए खरीद रहे हो तो उस केस में जो माल खरीदा है उसका नाम नहीं आता, आप परचेजेस अकाउंट लिखते हो। कौन सा अकाउंट लिखते हो? परचेजेस। परचेजेस अकाउंट इंडिकेट करता है, मतलब ये एक टेक्निकल टर्म है जो इंडिकेट करता है परचेजेस डेबिट हो गया, मतलब आपने माल खरीदा है बेचने के लिए। क्या खरीदा? माल खरीदा है बेचने के लिए। वैसे ही थोड़ी देर बाद, मतलब एक लेक्चर के बाद आपको परचेज के साथ साथ एक सेल्स भी आएगा कि माल ये तो खरीदा है, माल बेच दिया। तो माल बेचते वक्त हम क्या करेंगे, सेल्स अकाउंट को यूज लेते हैं। तो माल खरीदते हैं बेचने के लिए, तो कौन सा परचेज, जो माल बेचने के लिए खरीदा था वो बेच दिया तो सेल्स अकाउंट यूज लेते हैं। वो आगे देखेंगे, अभी आप बस ये ध्यान रखो, जो गुड्स आप बेचने के लिए खरीद रहे हो उसके लिए आप एक अकाउंट यूज करते हो जिसका नाम है परचेजेस अकाउंट। यहां पे आप नरेशन लिखोगे बीइंग गुड्स परचेज। क्या बोला आप, क्या लिखोगे? Being goods purchase. Story clear है? फटाफट कॉपी मारो बेटा। गाइज यार अपन लोगों ने एंट्रीज मारना आज देखो स्टार्ट कर ही दिया फाइनली। दो ट्रांजैक्शन भी बिल्कुल डिटेल में डिस्कशन कर लिया, जर्नल का फॉर्मेट देख लिया, accounting equation, classification of account से ये चैप्टर कैसे कनेक्टेड है वो भी देख लिया, नरेशन मारना सीख लिया, कंपाउंड और सिंगल सिंपल एंट्री क्या होती है वो भी हमने देख लिया। ठीक है, तो गाइज यहाँ तक आप अच्छे से रिवाइज करोगे। जो मेरा अगला सेशन होगा उसमें मैं आगे के ट्रांजैक्शन कंटिन्यू करूंगा। वापस बोल रहा हूँ, अगर आपको ये नोट्स आपके पास नहीं है, ये वर्कशीट आपके पास नहीं है, आप मेरे नंबर पे मैसेज कर देना nine double zero triple one double four double seven, मैं आपको ये इसका पीडीएफ शेयर कर लूंगा। प्रिंट निकाल के लिखने की कोशिश करना, बट आपको लगता है कि अभी प्रिंट निकालना पॉसिबल नहीं है तो आप कॉपी में, जैसे मैं लिख रहा हूँ अभी, आप अपने कॉपी में ऐसे लिखते जाइएगा, ठीक है गाइस, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत बहुत अच्छा भी चैप्टर है और हम अच्छे से कनेक्ट हो जाएंगे। But the only thing is that आपको कंसिस्टेंटली जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो रिवाइज करते रहना पड़ेगा यार, अदरवाइज आप रिवाइज नहीं करोगे तो मेरी मेहनत ना वेस्ट हो जाएगी यार, ठीक है। मिलते हैं अगले सेशन में जहां हम इसके आगे कंटिन्यू करेंगे। तब तक आप अपना ध्यान रखें, रिवाइज करते रहें। Bye bye.